नमस्कार दोस्तों, आज की क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास आपके लिए रहेगी। अगर आप किसी शिक्षक भर्ती की या किसी भी राज्य की टेट की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लास आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और आज की क्लास में हम देखेंगे 40 महत्वपूर्ण प्रश्न वो हिंदी शिक्षण विधियों के दोस्तों। तो एक एक प्रश्न है जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक बार इनको जरूर आप अटेंड करें। टेस्ट के रूप में है, आपको समय पर्याप्त मिलेगा, आप कमेंट कर सकते हैं अपना उत्तर और आसानी से आप अपना उत्तर मन में भी सोचकर है जो देख सकते हैं कि इसका उत्तर क्या होगा। पर्याप्त समय हर क्वेश्चन में आपको यहाँ पर दिया जाएगा दोस्तों। और मित्रों सबसे बड़ी बात यह है कि ऐसे ही प्रश्न आपको एग्जाम के अंदर देखने को मिलते हैं। जिस प्रकार के ये 40 प्रश्न है, इनसे रिलेटेड या यही प्रश्न है जो एग्जाम में आपको देखने को मिलते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले कार्य आपका ये रहेगा कि वीडियो को लाइक, शेयर और जो भी नए साथी है वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है मित्रों, देख लीजिए। इनमें से कौन सी गद्य शिक्षण की विधि नहीं है? सिंपल सा क्वेश्चन पूछा क्या, इनमें से कौन सी है जो गद्य शिक्षण की विधि नहीं है, वो आपको यहां पर बताना है। व्याख्यान विधि, विश्लेषण विधि, समीक्षा विधि और गीत प्रणाली विधि। दोस्तों यहां पर देखिए गीत प्रणाली विधि है ना आपकी, ये ये किसकी विधि है मित्रों? ये पद्य शिक्षण की है मित्रों। किसकी है? पद्य शिक्षण की। बाकी यहां पे देखिए व्याख्यान है, विश्लेषण है, समीक्षा है, अर्थकथन विधि है, यानी अर्थकथन विधि ये किसकी होती है आपकी? ये होती है आपकी गद्य शिक्षण की विधियां। तो चार नंबर ऑप्शन यानी द ऑप्शन है ना आपका यहाँ पे, जो क्या रहेगा यहाँ पे सही रहेगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है एग्जाम की दृष्टि से ये। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर दो देखिए। इनमें से कौन सी पद्य शिक्षण की विधि नहीं है? चार विधियां दी गई है यहां पे और पूछा क्या है कि पद्य शिक्षण की विधि कौन सी नहीं है, वो आपको यहां पर बताना है दोस्तों। तो देखिए और बताइए उत्तर इनमें सही कौन सा होगा। गीत प्रणाली होगी, व्यास विधि होगी, कक्षा अभिनय प्रणाली होगी या रसास्वादन विधि होगी। दोस्तों कौन सी विधि है आपकी जो पद्य शिक्षण की नहीं है? यहां पे गीत प्रणाली है, व्यास विधि है आपकी, इसके अलावा कक्षा अभिनय प्रणाली किसकी है मित्रों? ये कक्षा अभिनय प्रणाली नाटक शिक्षण की विधि है। ये किसकी है? नाटक शिक्षण की विधि। सह ऑप्शन सही रहेगा। रसास्वादन, व्यास, गीत प्रणाली, ये जो विधियां है ना आपकी, ये किसकी है मित्रों? इसके अलावा हम देखिए व्यास आ गई, रसास्वादन आ गई, समीक्षा विधि हो जाती है आपकी, समीक्षा विधि। समीक्षा के अलावा हम बात करें तो खंडान्वय विधि। ये जो मैं लिख रहा हूं ना ये सभी पद्य की है, या इनके अलावा समीक्षा विधि तो लिख दी हमने, इसके अलावा आपकी विधि होगी एक अर्थबोध विधि।
ये विधियां हैं ना आपकी, ये सभी पद्य शिक्षण की विधियां हैं दोस्तों। तो यहाँ पे ऑप्शन है जो आपका सही रहेगा। आगे चलिए, बहुत अच्छा और तीन नंबर क्वेश्चन है जो बहुत ही अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इनमें से व्याकरण शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। व्याकरण शिक्षण का उद्देश्य क्या नहीं है दोस्तों? देखिए, पहला, छात्रों को ध्वनियों का ज्ञान देना, छात्रों को शब्दों के शुद्ध उच्चारण का स्वाध्याय कराना, छात्रों को कम से कम शब्दों के भाव प्रकट करने के योग्य बनाना और छात्रों को अभिनय कला में निपुण बनाना। बात कर रहे हैं व्याकरण शिक्षण की, और व्याकरण शिक्षण का यहां पर उद्देश्य नहीं है, वो नहीं है आपका ऑप्शन द वाला, क्योंकि ये जो उद्देश्य दिया है ना, ये आपके नाटक शिक्षण का है। किसका है? नाटक शिक्षण का है मित्रों। तो ऑप्शन द यहां पे सही रहेगा आपका। बाकी ये तीनों के तीनों उद्देश्य है, ए बस है ना, ये तीनों व्याकरण शिक्षण के उद्देश्य हैं। क्वेश्चन नंबर चार में चलिए, इनमें से व्याकरण शिक्षण की विधि नहीं है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन आया आपके सामने। आगमन, निगमन, समवाय और व्यास, तीन चार विधियां दी है। अब पूछा है कि व्याकरण शिक्षण की विधि कौन सी नहीं है। ये व्याकरण की है, ये व्याकरण की है, ये व्याकरण की है। क्या व्यास विधि व्याकरण की है? गलत, नहीं। व्यास विधि आपके कविता शिक्षण की है मित्रों। किसकी है? कविता शिक्षण की विधि है व्यास विधि। तो यहां पे आपका द ऑप्शन है जो क्या रहेगा, सही रहेगा। बाकी आगमन, निगमन, समवाय ये व्याकरण शिक्षण की विधियां हैं। क्वेश्चन नंबर पांच में चलिए, किस स्तर के विद्यार्थियों को सरल, तुकबंद, लययुक्त कविताएं पढ़ाई जाती है? बहुत अच्छा सिंपल सा क्वेश्चन है कि सरल हो, तुकबंद हो, लययुक्त कविताएं हैं, वो कौन से स्तर के छात्रों विद्यार्थियों को पढ़ाई जाती है, यह आपको बताना है। प्राथमिक स्तर पर, माध्यमिक स्तर पर, उच्च माध्यमिक स्तर पर, उच्च कक्षाओं के लिए, किसके लिए, किसके लिए पढ़ाई जाती है दोस्तों? ये पढ़ाई जाती है प्राथमिक स्तर पर दोस्तों, क्योंकि छोटे बच्चों को सरल व लययुक्त कविताएं जल्दी याद होती है और बच्चों की इनमें क्या होती है, रुचि होती है, रुचि के इन कविताओं के अंदर वो लेते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे जो सही रहेगा आपका ऑप्शन ए रहेगा। क्वेश्चन नंबर छह में चलिए, भाषा का प्राथमिक रूप है लिखित, मौखिक, व्याकरणिक या नियमबद्ध। सिंपल सा क्वेश्चन है। भाषा भाषा का पर प्राथमिक या प्रथम रूप, एक बच्चा है वो पहले लिखेगा, बोलेगा, व्याकरण का अध्ययन करेगा या नियमों का अध्ययन करेगा व्याकरण के? बताइए, भाषा है, भाषा सबसे पहले बच्चा है वो बोलना सीखता है, तो भाषा का प्राथमिक रूप क्या होगा? मौखिक होगा आपके। क्या होगा? मौखिक होगा। ब ऑप्शन यहां पे सही रहेगा दोस्तों। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर सात में, बालक में भाषा विकास की प्रथम अवस्था नौ से दस महीने की अवस्था, डेढ़ वर्ष, दो वर्ष, तीन वर्ष। अब बात क्या हो रही है? बालक में भाषा विकास की प्रथम अवस्था पूछा है, कहने का मतलब बालक प्रथम बार शब्द बोलने का प्रयास किस महीने में करता है? कौन से महीने के अंदर? नौ दस महीने की अवस्था में, नौ से लेकर दस महीने का होता है तब दोस्तों। अब देखिए यहां पे एक जानकारी आपको दे दूं, जब वो एक वर्ष का होगा तो वो दो तीन चार शब्द है वो बोलेगा, यानी कि कुछ शब्द बोलेगा एक वर्ष का होगा तो। यहां पर वर्ष लिख रहा हूं और याद रख लेना, यहां से भी क्वेश्चन बन सकता है। कुछ शब्द बोलेगा। जब वो दो वर्ष का होगा ना तो एक एवरेज है कि औसत वो दो सौ बहत्तर शब्द बोलता है, दो सौ बहत्तर शब्द। जब वो तीन वर्ष का होगा ना तो तीन वर्ष का होगा तो उस समय वो आठ सौ छियानवे शब्द बोलेगा। कितने बोलेगा? आठ सौ छियानवे शब्द। जब वो चार वर्ष का होगा ना तो चार वर्ष का होगा वो पंद्रह सौ चालीस, औसत है ये, पंद्रह सौ चालीस शब्द बोलेगा। जब वो पांच वर्ष का होगा तब वो दो हजार बहत्तर शब्द बोलेगा, और वो जब छह वर्ष का होगा तब वो पच्चीस सौ बहत्तर औसत शब्द है जो बोलेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम की दृष्टि से है ये। तो बालक के भाषा विकास की जो प्रथम अवस्था है वो नौ से दसवें महीने की अवस्था को कहा जाता है दोस्तों। आगे चलिए आठवां, भाषा सीखने के सिद्धांत है सहजता, अभ्यास, अनुकरण या उपरोक्त सभी। कोई भी बालक है जो जन्म से लेकर किशोरावस्था तक आते आते भाषा सीख जाता है, आप सभी को पता है ये चीज। बालक समाज में रहता है तो समाज के अंदर सहज रूप से सहज रूप से सीखता है, दूसरों का अनुकरण करके सीखता है, अनुकरण करके बाद में अभ्यास करके सीखता है, बार बार उनको दोहराकर सीखता है। समझिए आप, बार बार उनको दोहराकर भी तो सीखता है। कहने का मतलब ये तीनों क्या आपके यहाँ पे भाषा सीखने के सिद्धांत है। द ऑप्शन उपयुक्त सभी यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर नौ में चलिए, अधिगम की विशेषता है, सिंपल सा क्वेश्चन है, ज्ञान प्राप्त करना अधिगम कहलाता है। ब ऑप्शन देखिए ज्ञान प्रदान करना अधिगम कहलाता है। स ऑप्शन देखिए ज्ञान प्रदान करने की क्रियाएं ही अधिगम है, या द ऑप्शन है शिक्षण विधियां ही अधिगम है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अधिगम का अर्थ क्या होता है पहले यह बताइए। अधिगम का अगर हम बात करें अर्थ की, तो अर्थ क्या होता है मित्रों? पढ़ा है ना आपने शिक्षा मनोविज्ञान में, अधिगम क्या होता है? सीखना। अधिगम का अर्थ क्या होता है? सीखना। तो देखिए ज्ञान प्राप्त करना है अधिगम है। ज्ञान प्राप्त करेंगे तो कुछ सीखेंगे आप, कुछ सीखेंगे तो वही क्या होगा? अधिगम होगा दोस्तों। वही क्या होगा? अधिगम होगा। ऑप्शन ए यहां पे रहेगा आपका सही। क्वेश्चन नंबर दस में चलते हैं। भाषा शिक्षण के सूत्र सरल से जटिल की ओर का अर्थ है। मित्रों सरल से जटिल की ओर, ऑप्शन देख लीजिए, चार ऑप्शन है। मैं आपको इसको थोड़ा समझा देता हूं क्योंकि ये नौ दस शिक्षण सूत्र होते हैं हमारे, जैसे सरल से जटिल, ज्ञात से अज्ञात, मूर्त से अमूर्त, प्रत्यक्ष से अप्रत्यक्ष, पूर्ण से अपूर्ण, अनिश्चित से निश्चित, विशेष से सामान्य, आगमन से निगमन और विश्लेषण से संश्लेषण। ये सूत्र है जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं और यहां से क्वेश्चन भी एग्जाम के अंदर है जो बन सकता है। सरल से कठिन, देखिए मित्रों सबसे पहले बच्चों को सरल व रुचिकर बातें बताई जाती है, जिनसे उनकी क्या होती है, रुचि बढ़ने लग, लग जाती है दोस्तों। जो ज्ञान बच्चों के लिए सरल होता है उसको हमेशा ही पहले सिखाना चाहिए। जब वो सरल सीख जाए तो उसके बाद जटिल उनके सामने है वो प्रस्तुत करना चाहिए। तो सरल से जटिल कहता है कि बच्चों को पहले सरल सिखाइए फिर जटिल सिखाइए। तो यहां पर देखिए पहला है बालकों को पहले सरल बातें सिखाई जाती है फिर जटिल बातें सिखाई जाती है। ऑप्शन ऐसा ही रहेगा। अब मित्रों थोड़ा सा समय आपका जरूर लूंगा मैं, लेकिन जो शिक्षण सूत्र है यहां से हर बार एग्जाम में एक क्वेश्चन मिलता है। तो चलिए मैं बात कर लेता हूं शिक्षण सूत्रों की। थोड़ी सी मैं ऊपर ले लूं जिससे यहां पे थोड़ा सी खाली जगह मिल जाए जिसमें हम लिख दें। देखिए अगला है हमारा ज्ञात से अज्ञात वाला, सुनना है आपको, ज्ञात से अज्ञात वाला। यह शिक्षण सूत्र क्या कहता है मित्रों? बच्चों को उन बातों को सिखाया जाता है जो बच्चा पहले से जानता है। ज्ञात का मतलब जो चीज बच्चा पहले जानता है वो बात बच्चे को सिखाई जाती है, जिससे क्या होता है बच्चा उसमें रुचि लेने लग जाता है। और इसके बाद जो अज्ञात चीज है उस ओर उनको ले जाया जाता है दोस्तों। समझिए आप, जैसे आपने क ख ग घ ये वर्ण सिखा दिए तो ये जानता है, तो पहले एक बार उनको वर्ण वापस समझाइए और फिर उनको शब्द की ओर दो दो वर्ण को जोड़कर शब्द की ओर लेकर जाइए।
यह है ज्ञात से अज्ञात। बात करें मूर्त से अमूर्त की ओर, मूर्त से अमूर्त की ओर जो नियम है उसकी दोस्तों। मूर्त का अर्थ क्या होता है? क्या है मूर्त का अर्थ? ऐसी वस्तुएं जिसे हम छू सकते हो, जिनको हम महसूस कर सकते हो, जो हमारे सामने हो, जो ज्ञात है, जिनको बच्चे जानते हो या जो पहले सिखाई जा चुकी हो, समझिए आप, उनको कहते हैं मूर्त। और फिर अमूर्त बातें, यानी जो वस्तुएं हमारे हम अभी छू नहीं पाते, हमारे पास नहीं है। तो मूर्त मतलब जिस जो आपके सामने है उसको बच्चों को बताइए, फिर जो आपके सामने नहीं है और चीज बतानी है तो वो बच्चों को बताइए, होता है मूर्त से अमूर्त। नेक्स्ट है आपका वो है प्रत्यक्ष से प्रत्यक्ष से अप्रत्यक्ष की ओर, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष जो सामने है या जो बच्चे जानते हैं वही चीज है मूर्त और अमूर्त वाली है। जो सामने है वो चीज बताइए, जो सामने नहीं है उसको बाद बताइए दोस्तों। इसी प्रकार पूर्ण से अपूर्ण की ओर, इस सूत्र के अनुसार बच्चों को पहले कोई भी सामग्री पूर्ण रूप से प्रस्तुत करनी चाहिए। देखिए पूर्ण से पूर्ण से हम चल रहे अपूर्ण की ओर, यानी कोई शिक्षण आप कर रहे हैं तो वो पूर्ण दीजिए बच्चों को। और ये जो पूर्ण से अपूर्ण वाला सूत्र है ना, ये गेस्टाल्ट जो सिद्धांत है, गेस्टाल्ट मनोवैज्ञानिकों के सिद्धांत, उन पर आधारित सिद्धांत है दोस्तों। पहले पूर्ण बताइए, उसके बाद अंगों के बारे में, अपूर्ण मतलब एक एक अंग के बारे में उसको जानकारी दीजिए दोस्तों। आगमन से निगमन, उदाहरणों से नियम की ओर चलिए। आगमन से निगमन यानी उदाहरण से, उदाहरण के आधार पर नियम निकालना बच्चों को बताइए। विश्लेषण से संश्लेषण की ओर, विश्लेषण का अर्थ क्या होता है? विषय को खंडों में बांटकर उसका अध्ययन करना, समझिए। और संश्लेषण का अर्थ होता है अलग अलग भागों को एक साथ जोड़कर अध्ययन करना। तो विश्लेषण से अगर हम चलते हैं संश्लेषण की ओर, तो विश्लेषण यानी खंडों में बांटकर अध्ययन करना, और फिर संश्लेषण में जाते हैं तो पूरे खंडों को एक साथ करके उनका अध्ययन करना, यह शिक्षण सूत्र है। अब चलिए मित्रों आगे 11 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ रहा है। इनमें से कौन सा प्रत्यक्ष विधि का दोष नहीं है? प्रत्यक्ष विधि का दोष कौन सा नहीं है वो आपको यहां पर है जो बताना है, और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बन सकता है ये मित्रों। देखिए इस विधि में सीमित शब्दावली का ही सीमित शब्दावली का ही ज्ञान दिया जाता है। इस विधि में वाक्य संरचना का पर्याप्त ज्ञान नहीं दिया जा सकता। इस विधि में सुनने व बोलने पर अधिक बल होने से वाचन और लेखन गौण हो जाते हैं। इस विधि में छात्र अनुकरण के द्वारा दूसरी भाषा के शब्द सीख लेते हैं। दोष नहीं है, कमी नहीं है, कौन सी नहीं है? ये नहीं है दोस्तों, क्योंकि जो आपकी प्रत्यक्ष विधि होती है मित्रों, प्रत्यक्ष विधि का सिद्धांत यह है कि जिस प्रकार बालक श्रवण और अनुकरण के द्वारा मातृभाषा सीखता है ना, उसी प्रकार वो दूसरी भाषा मतलब अनुकरण के द्वारा दूसरी भाषा के शब्द भी सीख लेता है। ये दोष नहीं है, ये इसका क्या है मित्रों, गुण है विधि का। क्या है? गुण। क्वेश्चन नंबर बारह में चलिए, कि इस विधि में व्याकरण अनुवाद विधि के दोष स्वतः दूर हो जाते हैं। ऐसी कौन सी विधि है जिसमें व्याकरण अनुवाद के दोष है जो स्वतः दूर हो जाते हैं? प्रत्यक्ष, सैनिक, अनुकरण और व्यास। कौन सी है इनमें से? इनमें से आपकी प्रत्यक्ष विधि है, क्योंकि प्रत्यक्ष विधि व्याकरण अनुवाद विधि में अन्य भाषा का जो व्याकरण है वो मातृभाषा में अनुवाद करके सिखाया जाता है, जो व्याकरण अनुवाद विधि होती है इसके अंदर दोस्तों। और प्रत्यक्ष विधि में व्याकरण अनुवाद विधि के दोष स्वतः दूर हो जाते हैं दोस्तों, इस वजह से। तो यहां पे बारह में ऑप्शन है सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह, जब प्रत्यक्ष विधि में छात्रों को शब्द ज्ञान कराया जाता है तब छात्रों को आदेश निर्देश किस भाषा में दिए जाते हैं? प्रत्यक्ष विधि के अंदर आप छात्रों को शब्द ज्ञान करा रहे हैं तो आदेश निर्देश किसमें देंगे? अन्य भाषा के अंदर। किसमें देंगे? अन्य भाषा में। क्वेश्चन नंबर चौदह में चलिए, किस विधि में अन्य भाषा को मातृभाषा में अनुवाद करके व्याकरण की शिक्षा दी जाती है? अन्य भाषा का मातृभाषा में अनुवाद करके व्याकरण की शिक्षा प्रत्यक्ष में, सैनिक में, व्याकरण अनुवाद में या व्यास विधि में किसमें दी जाती है? व्याकरण अनुवाद विधि के अंदर। सह ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में चलिए, व्याकरण अनुवाद विधि किस स्तर के लिए उपयोगी है? व्याकरण अनुवाद विधि प्राथमिक, माध्यमिक, उच्च माध्यमिक, उच्च कक्षाओं के लिए। बताइए मित्रों, जो आपकी व्याकरण अनुवाद विधि है मित्रों, ये अन्य भाषाओं पर आधारित है या अन्य भाषाओं की जो अन्य भाषाओं भाषा है उनके लिए क्या होती है? उपयोगी होती है ये। मतलब इसका ये माध्यमिक स्तर के लिए क्या है आपकी उपयोगी विधि है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, इस विधि को भंडारकर विधि भी कहा जाता है। प्रत्यक्ष को, सैनिक को, व्याकरण अनुवाद को या व्यास विधि को। दोस्तों सबसे पहले जो भंडारकर विधि है ये किसको कहा जाता है? व्याकरण अनुवाद विधि को कहा जाता है। कारण क्या है? क्योंकि इस विधि को सबसे पहले संस्कृत के अंदर कौन लेकर आए थे? डॉक्टर रामकृष्ण गोपाल भंडारकर ने अपनाया था व्याकरण अनुवाद विधि को। इसी वजह से रामकृष्ण रामकृष्ण गोपाल भंडारकर है, उन्हीं के नाम पर व्याकरण अनुवाद विधि को भंडारकर विधि के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, द्वितीय भाषा शिक्षण की द्वितीय भाषा शिक्षण की स्वयं शिक्षण मालाएं किस विधि पर आधारित होती है? प्रत्येक, सैनिक, व्यास या व्याकरण अनुवाद। द्वितीय भाषा शिक्षण की स्वयं शिक्षण मालाएं व्याकरण अनुवाद विधि पर आधारित होती है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, इनमें से कौन सा व्याकरण अनुवाद विधि का एक दोष नहीं है? व्याकरण अनुवाद विधि का दोष कौन सा नहीं है? पहला, इस विधि में बोलने की अपेक्षा लिखने पढ़ने पर बल दिया जाता है। इस विधि में रटने पर अधिक बल दिया जाता है। इस विधि में भाषा की अपेक्षा भाषा के तत्वों पर बल दिया जाता है। तीनों के तीनों दोष आ रहे हैं। चौथा आपका देखिए यहाँ पे, इस विधि में बड़े समूह को एक साथ आसानी से पढ़ाया जा सकता है दोस्तों। ये आपका दोष नहीं है, ये इसका क्या गुण है। तो यहाँ पे द ऑप्शन सही रहेगा। ये तीनों के तीनों क्या है, दोष है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, जब छात्रों द्वारा किसी नाटक का रंगमंच पर प्रदर्शन करना सिखाया जाता है, जब छात्रों के द्वारा, तब इस विधि को क्या कहते हैं आप? इस विधि को क्या कहेंगे आप? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। जब छात्रों द्वारा किसी नाटक का रंगमंच पर प्रदर्शन करना सिखाया जाता है तब इस विधि को कक्षा अभिनय, अभिनय या रंगमंच या व्याख्या क्या कहेंगे? रंगमंच प्रणाली के नाम से जानेंगे हम। किस नाम से? रंगमंच प्रणाली। और यह विधि है जो आपकी उच्च कक्षाओं के लिए क्या होती है, इंपॉर्टेंट होती है। क्वेश्चन नंबर बीस में चलते हैं कि शिक्षण विधि के दौरान कक्षा में शिक्षक के निर्देशन में छात्रों के द्वारा किसी नाटक का प्रदर्शन किया जाता है। कक्षा के अंदर शिक्षक के निर्देशन में छात्रों के द्वारा नाटक का प्रदर्शन, कक्षा अभिनय, अभिनय, रंगमंच या व्याख्या, कक्षा अभिनय प्रणाली दोस्तों। ऑप्शन ए जो आपका यहाँ पे क्या रहेगा, सही रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके लिए बन सकता है। आगे चलिए, क्वेश्चन नंबर आ रहा है इक्कीस आपका। किसी भी नवीन भाषा को जानने के लिए मातृभाषा आधार का कार्य करती है, इस हेतु जो विधि सहायक है। नवीन भाषा को जानने के लिए मातृभाषा आधार है। कौन सी विधि में? ये सेकंड ग्रेड एग्जाम में आया था मित्रों। व्याकरण अनुवाद, गठन विधि, शब्द परिवर्तन विधि या इनमें से कोई नहीं। कौन सी है? व्याकरण अनुवाद विधि है आपकी। ऑप्शन एस सही रहेगा दोस्तों। व्याकरण अनुवाद विधि में अन्य भाषा का मातृभाषा में क्या किया जाता है? शब्दश अनुवाद किया जाता है दोस्तों। अन्य भाषा से तुलना भी इसमें की जाती है। क्वेश्चन नंबर बाईस, निम्नलिखित में से कौन सा पद इकाई योजना के पदों की सही व्याख्या नहीं करता है? पहला देखिए, शिक्षण विधियों को निश्चित करना यह तो करता है, पूरी इकाई को उपविभागों में बांटना यह भी करता है, शिक्षक विद्यार्थी क्रिया प्रत्येक विभाग के लिए निश्चित करना, ये मित्रों आपका इकाई विधि का सही व्याख्या का पद नहीं है। शिक्षक विद्यार्थी क्रिया प्रत्येक विभाग के लिए निश्चित करना, ये गलत है आपका। सही ऑप्शन सही रहेगा। बाकी दे देखिए, आवश्यक नहीं है कि संपूर्ण पाठ्य सामग्री को एक रूप इकाइयों में संगठित किया जाए, उसको अलग अलग भी किया जा सकता है। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस में, वाक्य रचना एवं शब्दों के उचित प्रयोग का अभ्यास किया जाता है श्रुत लेखन, फ्लैश, अमात्रिक शब्द द्वारा या इनमें से कोई नहीं। ये हिंदी विभाग का जो सेकंड ग्रेड एग्जाम था ना 2018 वाला, उसमें आया था। वाक्य रचना व शब्दों के उचित प्रयोग का अभ्यास किया जाता है किसमें, किसके अंदर? फ्लैश कार्ड के द्वारा दोस्तों। फ्लैश कार्ड के द्वारा शिक्षण कार्य के दौरान ही जो कठिन शब्द है उनके अर्थ भी बताए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 है, कार्ड पर लिखे शब्दों का चित्रों के साथ मिलान करने का कार्य किया जाता है। कार्ड पर लिखे शब्दों का चित्रों के साथ मिलान करने का कार्य किसमें किया जाता है? कहानी, वाचन, ध्वनिसा में या साहचर्य, साहचर्य विधि के अंदर। द ऑप्शन है जो आपका यहाँ पे सही रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम की दृष्टि से दोस्तों। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 25 में, भाषाई कौशलों में अंत में विकास करना चाहिए। भाषाई कौशलों में चार कौशल होते, चार कौशल होते भाषा के, तो उनमें से अंत में किसका विकास करना चाहिए? सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। किसका विकास करेंगे अंत में? लिखने का। सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, चार कौशल है और यही इनका क्रम होता है। क्वेश्चन 26, लेखन प्रक्रिया शारीरिक मानसिक, शारीरिक मानसिक या कोई नहीं। लेखन प्रक्रिया शारीरिक भी होती है और मानसिक भी होती है। लिखते तो अपने हाथ काम में लेते हैं और जो लिखना है वो तो मानस, हम दिमाग से ही सौंपते हैं, मानसिक से ही काम में ले रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 27, श्रुत लेखन अभ्यास विधि का मुख्य उद्देश्य बताइए। श्रुत लेखन अभ्यास विधि का छात्रों के श्रवण व लेखन में समन्वय करना नहीं, शुद्ध वर्तनी सीखने में सहायता करना नहीं, लेखन की गति में वृद्धि करना सही है। श्रुत लेखन इसका उद्देश्य होता है जो छात्रों का लेखन की गति है, लिखने की गति है, उसमें क्या करना, बढ़ोतरी करना दोस्तों। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, किसी आदर्श लिखावट का जैसा का जैसा अनुकरण करना कहलाता है। आदर्श यानी अच्छी लिखावट है और वैसा का वैसा ही आप अनुकरण कर रहे हैं तो उसको आप क्या कहेंगे? श्रुतलेख, प्रतिलेख, अनुलेख या इनमें से कोई नहीं। क्या कहेंगे उसको? अनुलेख कहेंगे मित्रों। क्या कहेंगे? अनुलेख दोस्तों।
श्रुतलेख किसको कहते हैं? श्रुतलेख है शिक्षक जब बोलता है, आदर्श उच्चारण करता है, उसको सुनकर लिखना दोस्तों। आगे चलिए नेक्स्ट के अंदर क्वेश्चन नंबर आ रहा है उनतीस आपका। किस प्रकार के मूल्यांकन में, किस प्रकार के मूल्यांकन के अंदर शिक्षक शिक्षण कार्य के दौरान यह जानने का प्रयास करता है कि छात्र ने इस पाठ में से कितना सीखा? कौन से मूल्यांकन से? निदानात्मक, संकलनात्मक, रचनात्मक या कोई नहीं? किस प्रकार के मूल्यांकन में शिक्षक शिक्षण कार्य के दौरान यह जानने का प्रयास करता है छात्र ने इस पाठ से कितना सीखा? तो वो है आपका रचनात्मक मूल्यांकन। कौन सा है मित्रों? रचनात्मक मूल्यांकन। क्वेश्चन नंबर तीस, किस मूल्यांकन में शिक्षक यह जानने का प्रयास करता है कि वर्ष के अंत तक छात्र ने कितना सीखा? वर्ष के अंत तक की बात आ जाए ना, वहां पर आपका हो जाएगा संकलनात्मक मूल्यांकन। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस, मूल्यांकन के क्षेत्र है संज्ञानात्मक है, सहसंज्ञानात्मक। संज्ञानात्मक किसको कहते हैं? संज्ञानात्मक देखिए, ज्ञान के क्षेत्र में सभी कक्षाओं में पढ़ाए जाने वाले सभी विषयों का मूल्यांकन करना ही संज्ञानात्मक क्षेत्र कहलाता है। सहसंज्ञानात्मक जो शिक्षा के साथ जैसे खेलकूद, साहित्य, सांस्कृतिक गतिविधियां, इनका मूल्यांकन, ये होते हैं सहसंज्ञानात्मक। तो मूल्यांकन के क्षेत्र में दोनों आते हैं तो ए व ब दोनों यानी स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, व्यापक मूल्यांकन में छात्र के किस व्यवहार का मूल्यांकन किया जाता है? व्यापक मूल्यांकन में छात्र के किस व्यवहार का मूल्यांकन किया जाता है? संज्ञानात्मक का, भावनात्मक का, क्रियात्मक का, उपयुक्त सभी का किया जाता है। द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तैतीस है, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन किया जाता है, सीसीई किया जाता है। केवल अंक प्रदान करना, केवल ग्रेड प्रदान करना, अंक व ग्रेड दोनों रूपों में, अंक व ग्रेड दोनों रूपों के अंदर। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, मूल्यांकन करने के उद्देश्य है, क्या उद्देश्य है? छात्र अपने अधिगम को बाहरी जीवन एवं अनुभव से जोड़ सके, या छात्र स्वतंत्र रूप से अपनी अभिव्यक्ति कर सके, छात्रों में सृजनात्मकता का विकास हो, इनके अलावा छात्र छात्रों में परीक्षा के जो बे वो दूर हो, छात्रों को रटने की क्रिया से मुक्त रखना, छात्रों में सामाजिकता, व्यवहारिक गुण है उनका विकास करना, मतलब ये सभी ये तीनों के तीनों द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, भाषा में सतत व्यापक मूल्यांकन का उद्देश्य, भाषा के अंदर सतत और व्यापक मूल्यांकन है उसका उद्देश्य क्या है, ये आपसे यहां पर पूछा जा रहा है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। भाषा में सतत व्यापक मूल्यांकन का उद्देश्य, पहला केवल बच्चों की कमियां जानना, सही बात है। सतत व्यापक मूल्यांकन सीसीई का जो मुख्य उद्देश्य होता है वो है केवल बच्चों की जो कमियां वो जानना दोस्तों। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, निम्नलिखित में से कौन सा उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण उद्देश्य नहीं है? उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का उद्देश्य, पहला देखिए व्याकरण के नियमों को रटना, यह उच्च प्राथमिक पर नहीं है मित्रों, ऑप्शन एस सही रहेगा। सही रूप में समझना है, निजी अनुभव के आधार पर भाषा सर्जनशील प्रयोग उपयोग है, दूसरों के अनुभव से जुड़ पाना व संदर्भों में चीजों को समझना यह भी है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, बच्चों के भाषा प्रयोग में होने वाली त्रुटियों के संबंध में कौन है, कौन सा कथन है जो उचित नहीं है मित्रों? पहला, त्रुटियों का अर्थ नहीं है शिक्षक में कमी, त्रुटियों का अर्थ नहीं है शिक्षक में कमी, सही है तो अर्थ नहीं है ये। त्रुटियां सीखने की प्रक्रिया का एक पड़ाव है, एकदम सही बात है ये। त्रुटियां बच्चों की मदद का मार्ग तय करती है, यह भी सही है आपका। त्रुटियों का अर्थ भाषा की अज्ञानता, यह गलत है आपका। ऑप्शन द यहां पे सही रहेगा। थोड़ा यहां पे ध्यान से देख ले, त्रुटियों का अर्थ नहीं है शिक्षक की कमी, तो कंफ्यूज ना हो जाए यहां पे। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, भाषा में आकलन करने के बाद महत्वपूर्ण सोपान कौन सा होना चाहिए? भाषा में आकलन करने के बाद महत्वपूर्ण सोपान कौन सा होना चाहिए? आंकड़े, आंकड़ों को सहज कर रखना, आंकड़ों को तत्काल नष्ट करना, आंकलनों से प्राप्त आंकड़ों के आधार पर बच्चों के अभिभावकों से विचार विमर्श करना, यह है मित्रों महत्वपूर्ण सोपान। भाषा के आकलन के बाद महत्वपूर्ण सोपान, तो सही ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उनचालीस, सतत मूल्यांकन का एक निहितार्थ है। सतत मूल्यांकन का एक निहितार्थ है प्रतिदिन परीक्षा लेना, बच्चों के भाषा प्रयोग का निरंतर अवलोकन करना, वह ऑप्शन सही रहेगा। और क्वेश्चन नंबर चालीस, भाषा सीखने सिखाने में विशेष महत्वपूर्ण है। भाषा सीखने सिखाने में संचार माध्यमों का प्रयोग, अभिभावकों का साक्षर, भाषा का समृद्ध परिवेश, शिक्षक का भाषा ज्ञान, भाषा का समृद्ध परिवेश, सही ऑप्शन सही रहेगा। ये 40 क्वेश्चन हिंदी शिक्षण विधियों के लेकर आया हूं जो बिल्कुल हटकर मिले हैं आपको। एक बार आपकी आज्ञा चाहता हूं, आपका कमेंट चाहता हूं कि ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे। जो भी साथी हमारे साथ जुड़े हुए हैं वो कमेंट के बगैर मत जाना, वीडियो को लाइक करना, अपने मित्रों के पास शेयर जरूर करना। मित्रों जो नए साथी है वो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।